तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BDW versus INW, Bangladesh women's versus India women's. Third T twenty match है बांग्लादेश वुमेन्स और इंडिया वुमेन्स के बीच में। Dream11 team के प्रेडिक्शन करेंगे, आपको बताएंगे कौन-कौन से बेस्ट प्लेयर रहेंगे बांग्लादेश वुमेन्स के और इंडिया वुमेन्स के, जो आपको अपनी टीम में जो है लेने चाहिए। तो डायरेक्टली जो है मैच के बारे में बात करने से पहले आपको सबसे पहले my master eleven application के बारे में बता दूं। बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, हरमनप्रीत कौर इसकी ब्रांड एम्बेसडर है। इस एप्लीकेशन को जरूर से डाउनलोड कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में आपको जो है लिंक मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये का जो है गिवे देखने के लिए मिलेगा, तो गिवे भी जरूर से आप जो है ज्वाइन कर लेना। कॉन्टेस्ट भी अगर आप देखोगे काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, ग्रैंड लीग काफ़ी अच्छी अच्छी यहाँ पर जो है आती है, तो ग्रैंड लीग में भी जो है जरूर से पार्टिसिपेट करना। बोनस भी काफ़ी अच्छा खासा आपका जो है यूज होता है, कॉन्टेस्ट बहुत बढ़िया बढ़िया है। अगर आप हाई इन्वेस्टर हो तो डेफिनेटली आपको जो है माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन जरूर से इस पर जो है खेलना चाहिए। इंस्टेंट विड्रॉ भी आपको मिलता है, एप्लीकेशन कमाल की है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक से जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। रॉयल ब्रो इसका रेफर कोड है। मैच के बारे में बात करते हैं, इंडिया वुमेन्स और Bangladesh women's third T twenty match है। एक बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। Shere Bangla Stadium जो है ढाका, यहाँ पर जो है मैच होने वाला है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, पिच थोड़ी सी स्लोअर साइड है, ज़्यादा रन जो है देखने के लिए नहीं मिलते हैं, विकेट्स गिरते हैं, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। वैसे इंडिया वुमेन्स की जो टीम है ना, यहाँ पर फेवरेट रहने वाली है। अगर बांग्लादेश वुमेन्स पहले बैट करती है तो मान के चलना कि सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस यही लगभग स्कोर बनेगा। इंडिया वुमेन्स अगर यहाँ पर पहले बैट करती है एक सौ पचास, एक सौ साठ आपको देखने के लिए मिल सकता है। विकेट्स की बात करें, दस से बारह विकेट का सिनेरियो मान के चलना कि इतना लगभग आपको गिरते हुए डेफिनेटली दिखाई देगा। और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना दोस्त, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर से करें। इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे टोटल आठ टी ट्वेंटी गेम्स हुए हैं, तीन बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, पांच बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर एक सौ सात रन है, हाईएस्ट स्कोर एक सौ चालीस रन है, लोवेस्ट स्कोर यहाँ पर पचासी रन है। आठ मैचेस में क्या हुआ है, आठों के आठ बार एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर यहाँ पर बना हुआ है। तो इससे आपको आइडिया लगेगा कि हाँ भाई यहाँ पर ज़्यादा स्कोर नहीं बनते हैं। वेन्यू पर जो लास्ट के दो मैचेस खेले गए हैं इसी सीरीज के हैं, ग्यारह जुलाई और नौ जुलाई को खेला गया है। दोनों बार यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बांग्लादेश वुमेन्स की टीम ने जो है, अ, यहाँ पर तो इंडिया वुमेन्स की टीम ने बैट फर्स्ट किया है, यहाँ पर जो है बांग्लादेश की टीम ने जो है बैट फर्स्ट किया है। इंडिया वुमेन्स भी यहाँ पर ज़्यादा स्कोर जो है लास्ट मैच में नहीं कर पाई थी, यहाँ पर बांग्लादेश की टीम भी जो है ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाई थी। देख सकते हो कितनी स्लोअर साइड थी। विकेट्स की बात करें तो इस मैच में अट्ठारह विकेट गिरी है, इस मैच में आठ विकेट गिरी है। उसके पहले दो हज़ार चौदह में यहाँ पर मैचेस हुए थे तो वो डिटेल्स भी हमने जो है दे रखी है। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की बात करें, हेड टू हेड में देखोगे टोटल पंद्रह टी ट्वेंटी गेम हुए हैं इंडिया वुमेन्स और बांग्लादेश वुमेन्स के बीच में। दो बार बांग्लादेश वुमेन्स की टीम ने विन किया है, तेरह बार इंडिया वुमेन्स की टीम ने विन किया है। लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल सकती है, मिल जाती है, जो कि यहाँ पर आप जो है देख सकते हो लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल्स।
अब यहाँ पर हम प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, सॉरी यहाँ पर जो है दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं। बांग्लादेश वुमेन्स अपने लास्ट के पाँच में से जो है चार मैचेस लॉस करके आ रही है, जबकि इंडिया वुमेन्स अपने लास्ट के पाँच में से जो है तीन मैचेस विन करके आ रही है। Last five matches Bangladesh women's और इंडिया वुमेन्स के यहाँ पर हमने दे रखे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो बांग्लादेश वुमेन्स की टीम जो है ज़्यादा स्कोर नहीं करती है, जबकि इंडिया वुमेन्स अपना जो है ज़्यादा स्कोर यहाँ पर करती है। फेवरेट टीम तो इंडिया वुमेन्स ही रहेगी, डेफिनेटली नो डाउट, यहाँ पर कोई भी शक नहीं होना चाहिए। प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। प्लेइंग इलेवन में थोड़े से चेंजेस जो है पॉसिबल हैं, देखने वाली बात होगी कि आज चेंजेस होते हैं। वैसे जो प्रोबेबल इलेवन है बांग्लादेश वुमेन्स की देख लेते हैं। साथी रानी के साथ में शमीमा सुल्ताना आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी, वरना उन पे मुर्शिदा खातून है, उसके बाद निगरा सुल्ताना है, रितु मोनी है, सोरना अख्तर है, नाइदा अख्तर है, रबिया खान है, उसके बाद सुल्ताना खातून है, फाहिमा खातून है और यहाँ पे मुरफा अख्तर है और सुबाना मोस्तरी हैं। तो ये बांग्लादेश वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल लिखे हुए हैं, तो प्लेयर रोल भी आप यहाँ पर एक एक प्लेयर का जो है देख सकते हैं। इंडिया वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए, शेफाली वर्मा के साथ में स्मृति मंधाना आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे जोमिया रोड्रिक्स हैं, उसके बाद हरमनप्रीत कौर है, यास्का भाटिया है, हरलीन देओल है, दीप्ति शर्मा है, अमनजीत कौर है, पूजा वत्सरकर है, मीनू मनी है और यहाँ पे ब्रेडी अनुषा है। तो ये जो है इंडिया वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। इनके प्लेयर रोल भी दोनों ही टीम के हमने लिखे हुए हैं विथ बैटिंग ऑर्डर, तो वो आप यहाँ पर जो है देख सकते हैं। प्लेयर के स्टैट्स की बात करें, साथी रानी लास्ट मैच में पाँच रन पे आउट हुई, दो मैचेस हेड टू हेड में खेली हैं, सत्ताईस रन तेरह की एवरेज से, Venue पर भी दो मैचेस हैं। शमीमा सुल्ताना अपने दिल पे आपको ठीक ठाक जो है पंद्रह बीस रन करके दे सकती है, थोड़ा सा एक्सपीरियंस जरूर से है, सात मैचेस के लिए इंडिया के अगेंस्ट में, लेकिन परफॉर्मेंस देख सकते हो काफ़ी पुअर है। मुर्शिदा खातून दो मैचेस के लिए इक्यावन रन किया है, परफॉर्मेंस जो है पुअर है इंडिया के अगेंस्ट में। निगरा सुल्ताना थोड़ा सा जो है आप देख सकते हो कि अच्छा स्कोर करती हैं, जनरली आपको पच्चीस तीस रन करती हुई दिखाई देंगी। आठ मैचेस के लिए हैं, एक सौ छाछठ रन है तेईस की एवरेज से। बाकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एक एक प्लेयर का अगर मैं स्टैट्स बताने लगा तो गाइस वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। वैसे भी ये काफ़ी फास्ट में वीडियो जो है बना रहा हूँ और काफ़ी कम टाइम जो है बचा हुआ है। तो लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग डिटेल्स देख लेते हैं, जो कि बांग्लादेश वुमेन्स की बॉलिंग डिटेल्स है। मुरफा अख्तर ने चार ओवर डाले थे, एक विकेट लेकर गई थी, पहला, तीसरा, ग्यारहवां और बीसवां ओवर डालती हैं, यानी कि पावर प्ले और डेथ में गेंदबाजी आपको करते हुए नजर आएंगी। नाइदा अख्तर भी जो है आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगी। चार ओवर में चौदह रन देके एक विकेट निकाले। सुल्ताना खातून ने जो है तीन विकेट निकाले, ये जो है मिडिल ओवर में आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगी। फाइमा खातून लास्ट मैच खेली थी, दो विकेट लेकर गई और राबिया खातून को भी जो है एक विकेट यहाँ पर जो है मिला था। तो ये लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग बॉलिंग डिटेल्स है बांग्लादेश वुमेन्स की। इंडिया वुमेन्स की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो इंडिया वुमेन्स की भी पूरी स्टैट्स हमने लिखे हैं, हेड टू हेड के रिकॉर्ड, Venue रिकॉर्ड और जो है यहाँ पे रिसेंट फॉर्म भी है। शेफाली वर्मा लास्ट मैच में भाई तीन विकेट लेकर गई, उन्नीस रन प्लस तीन विकेट। स्मृति मंधाना तेरह रन पे आउट हुई, जबकि अगर आप देखोगे जोमिया रोड्रिक्स ने लास्ट मैच में भाई बॉलिंग कराई, जनरली ये बॉलिंग नहीं कराती हैं लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने जो है बॉलिंग कराई। हेड टू हेड में रिकॉर्ड आप देख सकते हो कि यहाँ पर सबका हमने एवरेज लिखा है और स्टैट्स पूरा लिखा है, तो आप जो है यहाँ पर स्टैट्स भी देख सकते हो। फर्स्ट मैच की heroine Harmanpreet Kaur man of the match रही थी, लास्ट मैच में जो है डक पे आउट हुई, जीरो पे आउट हुई।
अब यहाँ पर इंडिया वुमेन्स की लास्ट मैच की बॉलिंग डिटेल्स देखते हैं कि किसने कितने ओवर डाले थे, कौन सा ओवर डाला था। पूजा वस्त्रकर को सिर्फ एक ओवर दिया गया था, जबकि इसके पहले वाले मैच में पूजा वस्त्रकर जो है दो विकेट लेकर गई थी और पूरे कंप्लीट चार ओवर डाले थे। मीनू मनी को दो विकेट मिला था, एक मेडन ओवर भी इन्होंने डाला था, दूसरा, चौथा, छठवां, आठवां ओवर डाला था। दीप्ति शर्मा ने तीन विकेट निकाले थे, जबकि तीन विकेट शेफाली वर्मा को भी मिला था और शेफाली वर्मा ने भाई डेथ में गेंदबाजी कराई थी, बीसवां ओवर जो है इनको दिया गया था। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये उलट फेर आपको देखने के लिए मिल सकता है। और यहाँ पर जो है बता दूँ, जोमिया रोड्रिक्स ने पूरे चार ओवर डाले थे। तो ये जो है थोड़ी सी डिस जो है पॉइंटिंग बात थी कि भाई किसको कितने ओवर मिलेंगे, कौन सा ओवर मिल जा रहा है, कोई ठीक नहीं है। आप जो है ये चीज़ पर केयर कर सकते हो। बाकी टॉप पिक्स की बात करें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी? स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, निगरा सुल्ताना, हरमनप्रीत कौर, शेफाली वर्मा, जोमिया रोड्रिक्स, पूजा वत्सरकर और यहाँ पे सुल्ताना खातून। ये अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग की टीम में, मोस्टली लोग इनको लेके आने वाले हैं। आप भी जो है स्मॉल लीग की टीम में इनको जरूर से रखिएगा। सीबीसी की बात करें, अगर आप स्मॉल लीग में जा रहे हो, स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, शेफाली वर्मा, हरमनप्रीत कौर, यही चार आपको जो है बेस्ट ऑप्शन मिलती है। इन चारों में ही जो है आपको सी और बीसी जो है जाना चाहिए। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो, निगरा सुल्ताना, जोमिया रोड्रिक्स, पूजा वत्सरकर और यहाँ पे सुल्ताना खातून। सुल्ताना खातून के लास्ट के दोनों मैच यार काफ़ी अच्छे गए हैं, अच्छी बॉलिंग करा रही है, इंडिया वुमेन्स के टॉप प्लेयर्स को जो है आउट कर रही है। डेफिनेटली आपको जो है यहाँ पर इनको सीबीसी करना चाहिए। और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि Telegram Channel पर आपको फाइनल अपडेट्स वगैरह देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर आपको टॉस की information, playing eleven, dream11 team, सभी चीज़ें मिलेंगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है Telegram Channel की भी लिंक डाल रखी है और यहाँ पर आपको जो है माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन की भी लिंक मिलेगी। तो माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लेना, रॉयल ब्रो इसका रेफर कोड है, इसकी जो है लिंक आपको कमेंट बॉक्स में हमने पिन कर दी है, वहाँ से जो है माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। अपनी जो है Dream11 की टीम रेडी कर लेते हैं। इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है नहीं रहने वाली है, क्योंकि उलटफेर जो है देखने के लिए मिल सकता है। तो थोड़ा सा जो है आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा कि बहुत ज़्यादा जो है इन्वेस्ट मत करना। अपनी टीम यहाँ पर रेडी कर लेते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे। निगरा सुल्ताना नो डाउट सबसे अच्छी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलती है, मैं इन्हीं के साथ में जाऊँगा। आप यास्का भाटिया को अपनी टीम में लेके जा सकते हो। स्मृति मंधाना को लिया है, जोमिया रोड्रिक्स और शेफाली वर्मा को अपनी टीम में लिया है। रोड्रिक्स को लेने का जो है कारण है क्योंकि लास्ट मैच में चार ओवर इन्होंने बॉलिंग किया, प्लस जो है वन डाउन बैट पे आती हैं। हरमनप्रीत कौर को लिया है, दीप्ति शर्मा को लिया है, पूजा वत्सरकर, लेकिन लास्ट मैच में एक ही ओवर डाला था, ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। बाकी अगर मैं बॉलिंग से बात करूं तो यहाँ पर नाहिदा अख्तर को अपनी टीम में लिया है, यहाँ पे जो है सुल्ताना खातून को लिया है, मीनू मनी को लिया है और यहाँ पे बी अनुषा को अपनी टीम में लिया है। आप एम अख्तर को अपनी टीम में लेके जा सकते हो या फिर आपको जो है फाइमा खातून मिलती हैं जो कि लास्ट मैच में दो विकेट लेकर गई, इनको अपनी टीम में आप जो है ले सकते हो। सीबीसी की बात करें, नो डाउट यहाँ पे दीप्ति शर्मा मेरी कैप्टन रहेंगी और जो है शेफाली वर्मा मेरी वाइस कैप्टन रहने वाली हैं। टीम प्रीव्यू की बात करते हैं।
गाइज अगर टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो इस टीम में आप देखोगे मैंने जो है आठ प्लेयर इंडिया वुमेन्स के लिए हैं, तीन प्लेयर जो है बांग्लादेश वुमेन्स के लिए हैं। निगरा सुल्ताना है हमारी टीम में, स्मृति मंधाना है, जोमिया रोड्रिक्स है, शेफाली वर्मा है, हरमनप्रीत कौर है, दीप्ति शर्मा है, पूजा वत्सरकर है, नाहिदा अख्तर है, मीनू मनी है, ब्रेडी अनुषा है और यहाँ पे सुल्ताना खातून है। ये हमारी टीम रहने वाली है स्मॉल लीग के लिए। आप यहाँ पे शेफाली वर्मा को जो है कैप्टनसी दे सकते हो, दीप्ति शर्मा को वाइस कैप्टनसी या फिर जो है स्मृति मंधाना को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। ये कुछ जो है आप यहाँ पर जो है सी बी सी जो है रिवर्स कर सकते हो स्मॉल लीग में। बाकी अगर आप जो है यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद करो तो हरमनप्रीत कौर की जगह पे सुबाना मिस्त्री या फिर जो है फाइमा खातून, इन सबको आप जो है अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। गाइज उम्मीद करते हैं ये वीडियो जो है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को दोस्त लाइक जरूर से कर देना और चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आएगा ना उसे ज़रूर से प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।